आप सभी को सबसे पहले मेरा नमस्कार। आज जिन्हें फ्लावरिंग करने का या गार्डनिंग करने का या क्राफ्टिंग करने का ज़्यादा शौक़ है, मैं उनके लिए ये वीडियो लेके आई हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी फ्लावर पॉट हैंगर घर पे मात्र दस रुपए में कैसे बना सकते हैं आप लोग। उसके लिए मैंने लिया है, ये मेरे पास पाँच मीटर कॉटन की सुतली है, जिसको मैंने दस रुपए में मार्केट से लिया है। दो रुपए मीटर के हिसाब से ये मार्केट में मिलती है, आपको कम में मिल सक, सकती है या ज़्यादा में भी मिल सकती है, जैसी आपकी मार्केट हो, बट मुझे दो रुपये मीटर ही मिली है। मैंने इसको, इसके मैंने छः पार्ट किए हैं, जिसको मैंने फ़ोल्ड कर लिया है, तो ये दो के चार हो गए हैं और मैंने चार पार्ट इसके तिहाई छोटे काटे हैं। ये ऊपर आप रस्सी देख पा रहे होंगे, इस पर मैं एक पेन लगा दूंगी जिससे इसका राउंड शेप बना रहे, जिसे जब हम इसे हैंगिंग करें, चाहे आप छल्ला लगाओ या कील में वैसे ही फंसाओ, वो आपकी मर्ज़ी है, आप पे डिपेंड करता है आप कैसे लगा रहे हो। लंबी वाली दोनों सुतली में पेन लगा के और उसमें उसको एक दूसरी डोरी से कवर कर दे रही हूँ, जिससे वो, उससे क्या होगा कि आपका वो जो राउंड शेप बनेगा पेन से वो बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। वो आप खींच के छोटा कर सकते हैं, बड़ा कर सकते हैं। आप देखिए मैं कैसे बना रही हूँ इसको, मैं कैसे कवर कर रही हूँ, ध्यान से देखिएगा, एक बार में समझ में आ जाएगा आपको।
अब मैं सबसे पहले पेन को पकड़ के देखिए, आप देख पा रहे होंगे, मैं चारों डोरियों को अच्छे से खींच के बराबर कर दे रही हूँ, जिससे कोई छोटी बड़ी ना रह जाए। उसके बाद मुझे छोटी वाली डोरियाँ बड़ी वाली डोरियों में जहाँ से ऐड करनी है, मैं उस पर एक पेन से निशान बना दे रही हूँ, ताकि ऊपर नीचे ना जुड़े, क्योंकि अगर ऊपर नीचे जुड़ गई तो हमारा जो हैंगर होगा वो दिखने में अच्छा नहीं लगेगा और उसमें तंग आ जाएँगे, वो तिरछा मिर्छा भगेगा। इसके लिए मैं सबसे पहले निशान लगा दे रही हूँ। मेरे पास जो ये छोटी वाली रस्सियाँ हैं, मैं इसको इसमें बड़ी वाली में जहाँ पे मैंने निशान लगाया मैं वहाँ से ऐड कर दे रही हूँ। अच्छे से मजबूती से ऐड करना है आपको। आप देख पा रहे होंगे मैंने चारों रस्सियों को बीच से जहाँ से मैंने निशान लगाया था वहाँ से अच्छे से ऐड कर दिया है।
इसके बाद मैं देख पा रहे होंगे आठों टुकड़ों को फैला के रख दे रही हूँ और जो एक रस्सी में जो दो टुकड़े लगे हैं उनको एक दूसरी वाली रस्सी के एक टुकड़े से, एक इसका और एक उसका, दोनों में बाँध दूँगी। और मैं ऐसे चारों रस्सियों से आठ, जो चार रस्सियों से आठ रस्सियाँ बनी हैं उनको फिर से मैं चार रस्सियाँ बना दूँगी, दो दो को ऐड करके। और याद रहे ये दोनों रस्सियाँ एक दूसरे रस्सी से आई हुई होंगी, आकर मिलेंगी। और उसके बाद अच्छे से गांठ में इसकी बराबर गांठ इसकी भी लगानी। इस तरह से ये चारों गांठें भी लगकर तैयार हो गई हैं। आप देख पा रहे होंगे ऊपर की भी चारों गांठें बिल्कुल बराबर हैं और नीचे की भी चारों गांठें बराबर हैं। अब आप देख पा रहे होंगे नीचे जो रस्सियाँ बची हैं उनको सारे को इकट्ठा करेंगे और एक बड़ी गांठ लगा देंगे। ये रस्सी थोड़ी सी छोटी हो गई है, आप लोग ध्यान दीजिएगा, थोड़ी सी बड़ी और लीजिएगा जिससे नीचे वाली गांठ अच्छे से लग जाए, थोड़ी बड़ी हो जाए आप बाद में काट दीजिएगा। मेरे पास मतलब कम रस्सी थी इसलिए ऐसा हुआ है। आप चाहो तो आप थोड़ी बड़ी रखना, उसको बाद में कट कर देना, उससे फिनिशिंग अच्छी आएगी। आप देख पा रहे होंगे हैंगर पूरा बन के तैयार हो गया है अच्छे से। गांठ भी जैसे तैसे मैंने लगा ही दी है और मजबूत गांठ भी लगी है। याद रहे ये नीचे वाली गांठ भी बहुत ज़्यादा मजबूत होनी चाहिए, नहीं तो आपका पॉट नीचे गिर जाएगा अगर गांठ खुल गई तो। आप देख पा रहे हैं फ्लावर पॉट रख के ये हैंगर कितना खूबसूरत लग रहा है। बिल्कुल मुझे तो बहुत ज़्यादा प्रसन्नता हो रही है इसे बनाकर, अच्छा लग रहा है। बाकी आप भी ट्राई करिएगा, अगर अच्छा लगता है ये बना के तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे से जो गलतियाँ हुई होंगी वो भी मुझे बताइएगा, जिसे मैं अगले हैंगर में उस गलती को सुधार सकूँ। और अगर पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, जिससे मेरे और भी वीडियो आप तक पहुँचते रहें। Thank you.
कर्पूरगौरं करुणावतारं संसारसारं भुजगेन्द्रहारं सदा वसन्तं हृदयारविन्दे भवं भवानी सहितं नमामि भवं भवानी सहितं नमामि। जयकारा बोलो।